नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयकर गणना पत्रक के बारे में। साथियों, वित्त वर्ष 2021-22 समाप्त होने वाला है। ऐसी स्थिति में सभी कर्मचारियों को अपना अपना आयकर गणना पत्रक भरकर जमा करना अनिवार्य है। बहुत से कर्मचारियों को आयकर गणना पत्रक को भरने में कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। ऐसी स्थिति में मैंने एक छोटा सा प्रयास करने की कोशिश की है। इस प्रयास के माध्यम से मैंने एक बताने की कोशिश की है कि कैसे आप घर बैठे अपना आयकर गणना पत्रक भर सकते हो। साथियों, आयकर गणना पत्रक भरने के लिए आपके पास आपकी वार्षिक पे स्लिप का होना बहुत जरूरी है। यदि आप वार्षिक, आपके पास वार्षिक पे स्लिप है तो आप आसानी से अपना आयकर गणना पत्रक भर सकते हैं। तो साथियों, चलिए बिना देरी किए चलते हैं हम वीडियो के अगले हिस्से की तरफ। साथियों, आप यहाँ देख सकते हैं ये मेरी पे स्लिप मैंने खोल रखी है। इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो ऑप्शंस आप देख रहे हैं, basic pay, DA, grade pay, यहाँ पे आप अपना बेसिक पे प्रत्येक माह का प्रत्येक कॉलम में देखेंगे। तो यहाँ पे आप मेरा बेसिक पे देख सकते हैं सत्ताईस हज़ार सात सौ और इसके नीचे जो राशि अंकित है तीन हज़ार तीन सौ तेईस, ये मेरा डीए है, महंगाई भत्ता। तो ये जो बे, बेसिक पे है मेरा, ये सत्ताईस हज़ार सात सौ, सत्ताईस हज़ार सात सौ, सत्ताईस हज़ार सात सौ और सत्ताईस हज़ार सात सौ। सातवें महीना यानी जुलाई में जाके ये बदल गया है, क्योंकि वेतन वृद्धि इसी महीने लगती है। हो सकता है कुछ साथियों का जनवरी में बदले, क्योंकि कुछ साथियों की वेतन वृद्धि जनवरी में भी लगती है। तो ये जो कॉलम है ये आपका बेसिक पे का है। उसके बाद H R A, H R A आपका हाउस रेंट, गृह भत्ता, इसमें मेरा मुझे 323 मिलता है। कुछ साथियों को कम या ज़्यादा हो सकता है। अगले कॉलम में मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा ग्रॉस सैलरी। तो ग्रॉस सैलरी में साथियों बिना कटौती किए जो आपकी सैलरी बनती है वो सैलरी ग्रॉस सैलरी कहलाती है। तो इस कॉलम में आप प्रत्येक महीने की अपनी ग्रॉस सैलरी देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको पे स्लिप को अपने सामने रखना है और अपना गणना पत्रक भरना प्रारंभ करना है। तो मैं आपको बता देता हूँ गणना पत्रक में आपको एंट्री कैसे करनी है। चलिए साथियों, अगले हिस्से पर चलते हैं। यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी एंट्री कर सकते हैं।
नमस्कार साथियों, चलिए शुरू करते हैं।
तो ये आपके सामने जो मैंने आयकर गणना पत्रक को भर के रखा है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको इसको कैसे भरना है। साथियों, एक बात ध्यान रखें, आयकर गणना पत्रक भरते समय आपको आपके पास आपकी वार्षिक पे स्लिप का होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। बगैर वार्षिक पे स्लिप ना होने की स्थिति में आप आयकर गणना पत्रक नहीं भर सकते।
तो जब भी आप अपना आयकर गणना पत्रक भरें, अपनी वार्षिक पे स्लिप को निकाल कर अपने सामने रख लें। तो आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं कॉलम नंबर एक और कॉलम नंबर दो, उसके बाद है कॉलम नंबर तीन। मार्च माह में सबसे पहले आपको यहाँ वेतन बैंड दर्शाना है। अपनी पे स्लिप में देखकर आप अपने प्रत्येक माह का वेतन बैंड माहवार इसमें फिल कर दें। मार्च में, अप्रैल में, मई में, इस प्रकार से आप अपना वेतन बैंड यहाँ फिल कर दें। आप अपनी पे स्लिप में देखकर आसानी से माहवार इन्हें भर सकते हो। उसके बाद आप ग्रेड वेतन का कॉलम खाली छोड़ दें, क्योंकि सातवें वेतनमान के अनुसार ग्रेड वेतन नहीं मिलता है। उसके बाद आप महंगाई भत्ता वाला कॉलम आपको दिख रहा होगा, तो अब अपनी पे स्लिप से आप प्रत्येक महीने का महंगाई भत्ता इसमें फिल कर दें। उसके बाद आप देख रहे हैं मकान भाड़ा भत्ता, यहाँ आप ये गृह भत्ता भी कहलाता है। पे स्लिप में आप एक एच आर ए का ऑप्शन देखेंगे, उसमें आपका एच आर ए भत्ता आपको दिख जाएगा। जैसे आप इसमें देख सकते हैं, मुझे तीन सौ तेईस रुपये एच आर ए मिलता है, तो मैंने प्रत्येक माह में इन तीन सौ तीन रुपये को जोड़ रखा है। उसी प्रकार आप भी अपना गृह भत्ता अपनी पे स्लिप से मिलान करके प्रत्येक माह में भर दें। अगला कॉलम आप देखेंगे योग का, इसमें आपको अपनी ग्रॉस सैलरी भरनी है। आपकी पे स्लिप में एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा ग्रॉस सैलरी का, उसमें से आप माहवार अपनी ग्रॉस सैलरी प्रत्येक माह में भर दें। अगला कॉलम है एनपीएस का। एनपीएस वाले कॉलम में आप अपना कटौतरा भर दें। एनपीएस का ऑप्शन भी आपको अपनी पे स्लिप में आसानी से मिल जाएगा। उसमें से प्रत्येक माहवार मिलान करके सावधानी पूर्वक इसमें अपना एनपीएस भर दें। जीपीएफ वाला कॉलम आपको खाली छोड़ना है। जीआईएस इसमें आप देख सकते हैं मैंने प्रत्येक महीने में दो सौ रुपये फिल कर रखा है। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, ये हम सब कर्मचारियों का बीमा है जो दो सौ रुपये महीने कटता है। तो आप प्रत्येक महीने में दो सौ रुपये जीआईएस वाले कॉलम में या किसी भी कॉलम में बीमा लिखकर इसको भर दें। उसके बाद का ऑप्शन है वृत्ति कर। तो साथियों, किसी किसी शिक्षक साथी का माहवार वृत्तीय कर कटता है। चूँकि मेरा अभी तक कोई वृत्तीय कर नहीं कटा है, इसलिए मैंने फरवरी में एक मुश्त पच्चीस सौ रुपये वेतन
वृत्ति कर भर रखा है। यहाँ मैं आपको बता दूँ, पच्चीस सौ रुपये वृत्ति कर आपको उस स्थिति में भरना है जब आपकी संपूर्ण आय, ये जो योग वाला टोटल आप देख रहे हैं, इसका टोटल चार लाख से ऊपर हो तो आपको पच्चीस सौ रुपये भरना है। अन्यथा की स्थिति में आपको यदि चार लाख से कम है तो तीन हज़ार भरना है। बाकी जिन साथियों का माहवार कटा है वो आसानी से फरवरी के नीचे इसका टोटल करके लिख दें। अब मैं आपको यहाँ कॉलम नंबर तेरह पे ले चलता हूँ जिसमें इसका योग है। तो प्रत्येक महीने का जो वेतन बैंड है उसका योग आप करके यहाँ लिख दें। इसी तरह आप महंगाई भत्ते का योग करके आप लिख दें। उसी तरीके से आप मकान भाड़े का योग करके आप इसमें लिख दें। उसी तरह ये जो योग है ग्रोस सैलरी का, तो पूरी ग्रोस सैलरी का माहवार योग करके आप कॉलम नंबर तेरह में यहाँ लिख दें, जैसे मैंने कर रखा है तो चार लाख तीन हज़ार एक सौ छप्पन रुपये आया है। उसी तरह एन पी एस का योग कर दें, मतलब आपको बारी बारी से सभी कॉलमों का योग कर देना है। योग आपको कॉलम नंबर तेरह में करना है। कॉलम नंबर चौदह जिसमें आप देख सकते हैं area number one, column number पंद्रह जिसमें आप देख सकते हैं area number two, column number सोलह जिसमें आप देख सकते हैं एरिया नंबर तीन। मुझे इस वर्ष तीन एरियर मिले, इसलिए मैंने इन्हें एरियर वन, एरियर टू और एरियर तीन नाम से फिल कर रखा है। आप भी अपने हिसाब से अपने एरियर फिल कर लें। अब आप यहाँ देखेंगे कॉलम नंबर तेरह से कॉलम नंबर सोलह तक आपको इनका जोड़ करना है, मतलब तीन लाख छियालीस हज़ार में आपको ये तीनों एरियरों को जोड़ देना है। इस तरीके से कॉलम नंबर सत्रह में तेरह से सोलह का महायोग आप यहाँ पर लिख देंगे, जैसे मेरा आया है तीन लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ तीन। उसी तरह महंगाई भत्ते का योग आप यहाँ लिख देंगे। उसी तरह मकान भाड़े का योग भी आप यहाँ लिख देंगे। अब साथियों यहाँ आपको ध्यान देना है, योग में ग्रोथ सैलरी का जो टोटल था उसमें आप उस राशि में आप तीनों एरियर्स की राशि को भी जोड़ देंगे। यहाँ पे मैंने इसको जोड़ा नहीं है, मैंने इस पे टिक मार्क लगा रखा है। आपको इसको जोड़कर टोटल करके इस कॉलम में लिखना है। जैसे मैं आपको बता दूं, ये जो योग में आपको चार लाख तीन हज़ार एक सौ पैंसठ दिख रहा है, आपको इसमें ये तीनों एरियर, जैसे आपकी राशि अलग हो सकती है, इनको जोड़ के इस कॉलम में ये जो डैश लगा है इस कॉलम में रख देना है। इसी तरह आपको अपने एनपीएस का भी टोटल करना है। यहाँ ध्यान देने वाली बात ये है, इस वर्ष हमें जो वेतन वृद्धि का पचास प्रतिशत एरियर मिला है उसका भी एनपीएस काटा गया है, जो आपकी पे स्लिप में अंकित है। आप उस एनपीएस को इस कॉलम में लिखेंगे, उसके बाद आपके एनपीएस के योग से में इसको जोड़कर यहाँ लिख देंगे। उसके बाद आप अपने बीमा का टोटल जो कि चौबीस सौ रुपये नीचे लिख देंगे। उसके बाद आप अपने वृत्ति कर का टोटल जो पच्चीस सौ रुपये है उसे लिख देंगे। तो साथियों, इस तरीके से आप आसानी से अपना मासिक संक्षिप्त लेखा आसानी से फिल कर सकते हैं। अब हम चलते हैं मासिक संक्षिप्त लेखा आयकर गणना पत्रक के प्रथम पेज पर।
तो साथियों, ये आयकर गणना पत्रक का पेज है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले आपको अपनी इसमें बेसिक जानकारी भरना है, जैसे आयकर दाता का नाम, पिता का नाम, पद नाम, संस्था, अपना आधार नंबर, अपना स्थायी खाता क्रमांक यानी अपना पैन नंबर और जन्म दिनांक <clears throat> आपको इसमें भरना है। बैंक का नाम, उसकी शाखा का नाम, अपना खाता, आईएफएससी कोड और अपना मोबाइल नंबर। उसके बाद आपको अपनी आय का ब्यौरा इस प्रपत्र में बारी बारी से दिए गए बिंदुओं में भरना है। वो हम कुछ इस प्रकार भरेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं, इसमें लिखा है वेतन शीर्ष से आय, वेतन शीर्ष से आय सभी भत्तों सहित। यहाँ पर आपको जो मैंने पे स्लिप में दर्शाया है ग्रॉस सैलरी का टोटल यहाँ आपको डालना है। आपके बिना कटौतरा के आपकी जो सैलरी आई है आप पे स्लिप में देखकर आसानी से इस राशि को भर सकते हैं। उसका महायोग आपको इसमें भरना है। परिणाम राशि में यही रहेगी क्योंकि कॉलम क्रमांक एक में केवल एक ही कॉलम है, परिणाम राशि भी वही आएगी। जैसे मेरी चार लाख तीस हज़ार आठ सौ तिरानवे है। उसके बाद बिंदु क्रमांक दो पर गृह संपत्ति से आय, मेरी कोई आय नहीं है इसलिए मैंने इसे नील रखा है। कारोबार या वृत्ति से आय, इसमें भी इससे मेरी कोई आय नहीं है इसलिए मैंने नील रखा है। पूंजी अभिलाभ नील है, अन्य आय भी नील है। योग अगर आप देखेंगे एक और दो का, तो चूँकि दो पूरी तरह नील है तो जो योग का बिंदु क्रमांक जो एक का टोटल है वही योग में आ जाएगा। तो बिंदु क्रमांक तीन में आप देख सकते हैं <clears throat> सकल कुल आय एक और दो को इन्होंने जोड़ा है, तो जो परिणाम राशि आई है वो सेम रही है चार लाख तीस हज़ार आठ सौ तिरानवे। अब हम आते हैं बिंदु क्रमांक चार पर। इसमें आप देखेंगे घटाइए का वृत्ति कर, तो साथियों मैंने यहाँ डाल रखा है पच्चीस सौ। लगभग सभी कर्मचारियों का वृत्ति कर पच्चीस सौ कटता है। कुछ साथी ऐसे हैं जिनका वृत्ति कर दो हज़ार भी कट सकता है। दो हज़ार उन कर्मचारियों का वृत्ति कर कटता है जिनकी
ग्रॉस सैलरी का मा का टोटल चार लाख से कम है। तो जिन साथियों का टोटल चार लाख से कम है वो वृत्ति कर में दो हज़ार डालें। अगला है गृह भाड़ा, तो मैंने इसको नील रखा है। कुछ शिक्षक साथी गृह भाड़ा की राशि को हाउस रेंट मिलने वाली राशि को इसमें से घटा देते हैं, लेकिन गृह भाड़ा घटता नहीं है। वर्दी भत्ता मैंने नील रखा है, अनुसूचित क्षेत्र भत्ता नील रखा है, बच्चों की शिक्षा का भत्ता ये भी मैंने नील रखा है। <clears throat> छह ऑप्शन जो है स्टैंडर्ड डिडक्शन वेतन पर, ये सभी कर्मचारियों पर लागू होगा। ये पचास हज़ार की का स्टैंडर्ड डिडक्शन है सभी के लिए। हाउसिंग लोन, यदि आपने कोई हाउस लोन ले रखा है तो आप उसकी जानकारी इसमें दे सकते हैं। अन्य जैसे हमारा बीमा कटता है तो अन्य में मैंने बीमा को रखा है और बीमा की जो राशि है दो सौ रुपये प्रति महीने कटती है, उस हिसाब से बारह महीने की चौबीस सौ मैंने यहाँ डाल दी है। तो साथियों उसके बाद यहाँ दिख रहा है आपको योग, तो योग में आपको देखना है स्टैंडर्ड डिडक्शन के पचास हज़ार, वृत्ति कर के पच्चीस सौ, अन्य बीमा के चौबीस सौ, इन तीनों को हमें जोड़ना है और योग वाले कॉलम में रख देना है। तो अब हम देखेंगे कॉलम नंबर पाँच में शेष आय, इसमें से क्या होगा, कॉलम नंबर तीन से कॉलम नंबर चार को हमें माइनस कर देना है। तो आप देख सकते हैं कॉलम क्रमांक तीन में हमारी जो आय थी वो चार लाख तीस हज़ार आठ सौ तिरानवे थी और कॉलम नंबर चार में जो योग है वो चौवन हज़ार नौ सौ है। इसका मतलब चार लाख तीस हज़ार आठ सौ तिरानवे में से हमें चौवन हज़ार नौ सौ को माइनस कर देना है। तो मैंने माइनस करके लिख दिया है। इसका जो राशि निकल कर आई है वो है तीन लाख पचहत्तर हज़ार नौ सौ तिरानवे। अब हम आते हैं कॉलम क्रमांक छः पर, कटौतियाँ। तो यहाँ आप देखेंगे <clears throat> का में एटी सी डेढ़ लाख तक मैंने नील रखा है। G P F, P F, G I S, F B F ये मेरा कुछ नहीं कटता, इसलिए मैंने इसे नील रखा है। जिन शिक्षक साथियों का या कर्मचारी साथियों को कटता हो वो यहाँ अपनी जानकारी दे सकते हैं। बीमा एल आई सी यदि आपने कुछ ले रखा हो तो वो यहाँ भर सकते हैं। बच्चों की फ़ीस की जानकारी आप दे सकते हैं। बच्चों की फ़ीस से मतलब है जैसे आपके बच्चे शासकीय स्कूलों में कॉलेजों में पढ़ते हैं तो उनको दी जाने वाली फ़ीस की रसीदें आप यहाँ उनका टोटल करके लिख सकते हैं, जो भी राशि आपने उनकी फ़ीस में खर्च की है वो। अन्य में मैंने एन पी एस को रखा है। यहाँ आपके बारह महीने में एन पी एस के माध्यम से जो पैसा कटा है उसका टोटल आपको यहाँ लिखना है। तो मैंने अपना इसका टोटल लिख दिया है चालीस हज़ार चार सौ पैंसठ। आप देखेंगे कॉलम क्रमांक छः के काम है, मैंने केवल एन पी एस की जानकारी भरी है, बाकी की जानकारी नील है। तो मेरा जो योग वाले कॉलम में जो योग आएगा वो आ रहा है चालीस हज़ार चार सौ पैंसठ। तो साथियों यहाँ भी हमें कॉलम क्रमांक पाँच में से कॉलम क्रमांक छः का को घटा देना है, मतलब तीन लाख पचहत्तर हज़ार नौ सौ तिरानवे में से चालीस हज़ार चार सौ पैंसठ घटा देना है। इस प्रकार हमें परिणाम राशि प्राप्त हुई तीन लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस। इसी तरह आगे बढ़ते हैं, कॉलम क्रमांक खा भी है, गा है, घा है, चा है, छा है, जा है, झा है, दा है। इनमें से किसी भी कॉलम में मैंने सभी कॉलम में इनमें नील रखा है क्योंकि मैं किसी प्रकार के इनके दायरे में नहीं आता हूँ। तो साथियों अभी भी परिणाम राशि वही है तीन लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस। अब आप कॉलम क्रमांक सात पर आएंगे तो देखेंगे कर योग्य आय जीरो से ढाई लाख तक पुरुष महिला नील है। तो आपको क्या करना है, आपकी जो परिणाम राशि थी तीन लाख पैंतीस हज़ार, यहाँ पे जो परिणाम राशि है उसमें से जो भी आपकी परिणाम राशि हो, आपकी चार भी हो सकती है, पाँच भी हो सकती है, उसमें से आपको ढाई लाख माइनस करना है, क्योंकि <clears throat> ढाई लाख रुपए तक आप पर कोई टैक्स नहीं बनता है। तो मैंने अपनी जो राशि थी तीन लाख पैंतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस में से ढाई लाख माइनस किया तो ये निकल कर राशि आई पचासी हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस। आगे बढ़ते हैं, जीरो से तीन लाख तक सीनियर सिटीजन साठ से अस्सी वर्ष नील है। यदि आप <clears throat> साठ से अस्सी के क्राइटेरिया में आते हैं तो जीरो से पाँच लाख तक सीनियर सिटीजन अस्सी वर्ष से अधिक नील है, यदि आप अस्सी वर्ष से अधिक के हैं तो। आप देखिए कॉलम नंबर दो में यहाँ पर ढाई लाख से पाँच लाख तक पुरुष महिला पाँच प्रतिशत। तो आप देख रहे हैं कर योग्य आय जो मेरी बनी थी पचासी हज़ार पाँच पचासी हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस, इसका आपको पाँच प्रतिशत निकालना है। आपकी जो भी राशि हो उसका आपको पाँच प्रतिशत निकालना है। तो मैंने इसका पाँच प्रतिशत निकाला चार हज़ार दो सौ छिहत्तर। ये मेरा <clears throat> कर बना, ये मेरा टैक्स बना चार लाख चार हज़ार दो सौ छिहत्तर। तीन से पाँच लाख तक <clears throat> सीनियर सिटीजन, बाकी कॉलम मैंने नील रखे हैं, आप देख सकते हैं पाँच से दस लाख तक बीस प्रतिशत नील, दस लाख से अधिक नील, क्योंकि इतनी राशि मेरी नहीं है। अब आप देखेंगे शुद्ध आयकर, तो शुद्ध आयकर आप देख सकते हैं मैंने पहले ही निकाल लिया था कर योग्य आय पर, उसका पाँच प्रतिशत चार हज़ार दो सौ छिहत्तर, ये मेरी शुद्ध आय कर है। अब आप अगले कॉलम क्रमांक नौ में देखेंगे पाँच लाख तक आय पर बारह सौ पाँच, बारह हज़ार पाँच सौ का अतिरिक्त टैक्स रिबेट। यहाँ आपको यदि पाँच लाख तक आपकी आय है तो बारह हज़ार पाँच सौ की अतिरिक्त छूट मिलती है। उसे आप इस बिंदु में, इस क्रमांक में लिख सकते हैं जो मैंने खाली छोड़ रखा है, आप इसमें माइनस बारह हज़ार पाँच सौ लिख दें। यदि आपकी <clears throat> आगे देखिए कॉलम क्रमांक दस सरचार्ज पचास लाख से अधिक पर, तो इसमें मैंने नील रखा है क्योंकि अपनी जो संपत्ति है वो पचास लाख से काफ़ी कम है। स्वास्थ्य एवं उप शिक्षा, स्वास्थ्य एवं शिक्षा उपकर, इसका आपको चार प्रतिशत निकालना है। ये उस स्थिति में निकालना है जब आपकी शुद्ध आयकर बारह हज़ार पाँच सौ से अधिक हो। तो आपको क्या करना है, पहले बिंदु क्रमांक नौ में से बिंदु क्रमांक आठ को घट, बिंदु क्रमांक आठ में से बिंदु क्रमांक नौ को घटाना है। अब चूँकि आप देख सकते हैं बिंदु क्रमांक आठ की राशि मेरी कम है बिंदु क्रमांक नौ से, तो वैसे ही मेरा यहाँ कोई टैक्स नहीं बनता है। मैंने यहाँ भले ही स्वास्थ्य एवं शिक्षा उपकर चार हज़ार दो सौ छिहत्तर पर निकाल कर एक सौ इकहत्तर लिख दिया है। यदि आपकी भी राशि इससे कम बनती है तो आप इस कॉलम को भी खाली छोड़ सकते हैं। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि यदि जिन साथियों का शुद्ध आयकर बारह हज़ार पाँच सौ से अधिक है तो वो सबसे पहले बिंदु क्रमांक नौ में से बिंदु क्रमांक आठ को घटा दें, फिर जो राशि उन्हें प्राप्त हो उसे वह भुगतान योग्य कुल आयकर पर बता दें। ठीक है ना। पहले आपको बिंदु क्रमांक आठ में से बिंदु क्रमांक नौ को घटाना है, उसके बाद आपको उसका चार प्रतिशत शिक्षा उपकर निकालना है। मैंने आपको एक बार फिर दोहरा देता हूँ, जिन साथियों का शुद्ध आयकर बारह हज़ार पाँच सौ से अधिक है उन्हें सबसे पहले बिंदु क्रमांक आठ में से बिंदु क्रमांक नौ को घटाना है और उसका फिर चार प्रतिशत निकाल कर बिंदु क्रमांक ग्यारह के सामने लिख देना है। इस तरह आपकी भुगतान योग्य कुल आयकर, चूँकि मेरी राशि चार हज़ार चार सौ सैंतालीस शुद्ध आयकर बना था और पाँच लाख तक की आय पर बारह हज़ार पाँच सौ की अतिरिक्त छूट है, इसलिए मैं किसी प्रकार के टैक्स के दायरे में नहीं आता हूँ। तो साथियों, इस प्रकार आसानी से आप अपने टैक्स का आयकर गणना पत्रक बहुत ही आसानी से भर सकते हैं। साथियों, कैसा लगा वीडियो मुझे अपने सुझाव ज़रूर दें ताकि मैं इसमें आवश्यक सुझाव, आवश्यक सुधार कर सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।